आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो फ्रेंड्स, प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो दोस्तों, हमें यहाँ पर बताना है कि निम्नलिखित दिए गए में से गलत कथन कौन सा है। पहला है यहाँ पर लेमिनेरिया और सरगासम खाद्य के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं। शैवालें अपने सन्निकट पर्यावरण में घुलित ऑक्सीजन के स्टार नहीं यहाँ पर होगा, स्तर को क्या करती हैं, बढ़ाती हैं। और तीसरा है एलिजन लाल शैवालों से तथा केरा केरागिनन भूरे शैवालों से प्राप्त किया जाता है और एगार एगार जिलेडियम और ग्रेसिलेरिया से प्राप्त किया जाता है। तो दोस्तों, पहला कथन जो है लेमिनेरिया और सरगासम यह खाद्य के रूप में प्रयुक्त किए जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों, यह कथन बिल्कुल सत्य है और यह क्या होते हैं, भूरे शैवाल होते हैं, यानी कि इनमें भूरे रंग के क्या पाए जाते हैं, वर्णक पाए जाते हैं। यह कथन तो बिल्कुल सत्य है यहाँ पर। दूसरा है शैवाल अपने संकट पर्यावरण में घुलित ऑक्सीजन के स्तर को बढ़ाते हैं। तो दोस्तों, शैवालों में क्या होती है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है और प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में ऑक्सीजन गैस जो है यह मुक्त होती है, जिसके फलस्वरूप पर्यावरण में जो घुलित ऑक्सीजन होती है उसका स्तर क्या होता है, बढ़ता है। यह भी सत्य है यहाँ पर। के बाद एल्जीन लाल शैवालों से तथा केरागिनन भूरे शैवालों से प्राप्त किया जाता है। तो दोस्तों, एल्जिन जो है यह भूरे शैवालों से और केरागिनिन केरागिनन लाल शैवाल से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। तो यह कथन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। और एगार एगार जिलेडियम और ग्रेसिलेरिया से प्राप्त होता है और यह दोनों ही क्या होते हैं, लाल शैवाल होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा उत्तर क्या हो जाएगा कि तीसरा कथन जो है यह गलत है। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।